तो बच्चो अब हम कह रहे हैं यह question बोल रहा है कि rectangle room है जिसकी length है 106 meter जिसकी कितना चौड़ा wide है 4.8 meter और इसकी height है 3.5 meter बोल रहा है inner surface area inner surface area basically हमें बोलते है inner surface area को अब solve कर लोगे तो देखो बच्चो इसको solve करते हैं तो बच्चो यह हो जाएगा हमारा 2 into यह हो जाएगा हमारा 10.8 into 3.5 अब बच्चो में इन तीनों को multiply कर लेता हूं और इन तीनों को multiply आप भी अपनी कॉप्यों में पॉस करकर कर लेजिए और इन तीनों को multiply होगा बच्चो 75.6 meter में है सब तो meter और square है न तो बच्चो देखो कितना easy था यह question तो काफी easy था चलो गई अब करते हैं 16 question